Hello friends, welcome to my channel. आज मैं बनाऊंगी makarsakrantispecialrecipe, जो recipe हर साल मैं बनाया करती हूँ और मेरा हसबैंड को बहुत ही पसंद आता है और हर साल वो यही रिक्वेस्ट करते हैं कि आप हर साल यही recipe बनाया करें मेरे लिए स्पेशल। मैं अपने हसबैंड के लिए तैयार करती हूँ। तो मैंने सोचा ये recipe क्यों ना आप लोग का साथ भी शेयर करें, क्योंकि माघ संक्रांति आने वाले हैं। आप लोग सभी को हैप्पी माघ संक्रांति। अगर चैनल पर पहले बार हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और प्यारा सा एक लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। और जब भी मैंने ये recipe पूरा तैयार करके उनको दी ना, बड़े खुशी होके बहुत ही हैप्पी होके खा रहे थे, क्योंकि उनका जो फेवरेट है। तो आप भी अपना फेवरेट बना सकते हो। तो इस recipe को देखने के लिए एंड तक ज़रूर फॉलो करें। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इस recipe के लिए सबसे पहले तो गुड़ की आवश्यकता है। तो गुड़ का मेजर यहाँ पे मैंने 250 ग्राम लिया है। गुड़ दो क्वालिटी की आती है, एक तो सफ़ेद वाली गुड़ आती है या तो एक लाल वाली गुड़ आती है। अब दोनों में से कोई भी गुड़ ले, पर ये देखना ज़रूरी है कि गुड़ का क्वालिटी बहुत अच्छी होना चाहिए। अब गुड़ को इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में कट करके ले लेंगे, या तो फिर आप ग्रेटर से ग्रेट भी करके इस तरह से ले सकते हो। तो यहाँ पे फाइनली मैंने सारा गुड़ को कट करके रेडी कर लिया है। अब आगे की तैयारी करती है, जो ये recipe को ख़ास बनाता है उन चीज़ों का अब हम तैयारी करते हैं। आप इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में गुड़ को रेडी कर लेना है। और यहाँ पे मैंने इस recipe के लिए यहाँ पे ख़ास मेन में लिया है मैंने मखाने। मखाने के कई फ़ायदे होते हैं, तो हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा बेनिफिट देता है। इस recipe में मखाने ज़रूर शामिल करें। और यहाँ पे मूंगफली का मेज़र मैंने 200 ग्राम लिया है और 250 ग्राम गुड़ है। और यहाँ पे मैंने मखाने लिया लगभग 25 ग्राम और यहाँ पे मैंने लगभग 20 ग्राम बराबर यहाँ पे सफ़ेद वाला तिल लिया है। सबसे पहले तो क्या करना है, मूंगफली को हमें रोस्ट कर लेना है। इतना रोस्ट करना है इसे कि ये बहुत ही ज़्यादा डार्क ब्राउन हो जाए और इसके जो ऊपर के छिलके हैं ना, ये निकल आना चाहिए। इस तरह से हमें इसे डा-, डार्क ब्राउन करना है और फ्लेम को ना हमें मीडियम टू लो रखना है। अगर डायरेक्ट हम ज़्यादा हाई फ्लेम में कर देंगे ना, ये तो फट से बाहर से जल जाएंगी और मूंगफली जो अंदर से है कच्चे ही रह जाएंगे, क्योंकि हमें मूंगफली को अच्छे से कुक करना है, कच्चा बिल्कुल भी नहीं रखना है। कंटिन्यू इस तरह से मीडियम टू लो फ्लेम में हम मूंगफली को कंटिन्यू 6 से 7 मिनट लगभग फ्राई करते रहेंगे, जब तक इसके जो ऊपर के छिलके हैं ना, ये बाहर निकल ना आए। इस तरह से कंटिन्यू फ्राई करते रहेंगे। डार्क ब्राउन होने के बाद में मूंगफली को निकाल देंगे। फिर उसी पेन में हम यहाँ पे मखाने को भी ले लेंगे। मखाने को भी इतना तक हमें फ्राई करना है ये क्रश करने पे क्रश हो जाए। और ये अभी बहुत सॉफ्ट है और जैसे ही जैसे हम इसे तीन चार मिनट फ्राई करेंगे, ये इस तरह से गोल्डन ब्राउन होते ही जाएगा। और इस तरह से जब आप, हम हाथों से मैश करेंगे ना, तब ये क्रश हो जाता है इस तरह से। तो मखाने भी रेडी हो चुका है, इसे भी निकाल देंगे। बारी बारी से सारा चीज़ों को इसी तरह से हमें भूनना है। अब लास्ट में हम सफ़ेद तिल को भी मिला देंगे और ये तो ऑलरेडी पेन हमारा गरम है, ये फटाफट ज़्यादा टाइम नहीं लेगा, एक से दो मिनट का अंदर में ही आपके जो तिल है ब्राउन गोल्डन हो जाएगा। इसे भी ब्राउन गोल्डन कर लेना है और इसे भी निकाल देना है। अब मूंगफली को हमने ठंडा होने दिया था और इसकी जो छिलके है ना, इस तरह से हाथों से क्रश करते हुए, रगड़ते हुए सारे छिलके ऊपर के निकाल देंगे। और इसे अगर आप कोई इसमें कपड़े में भी आप इसको रैप करके अगर मसलोगे ना तो ये बहुत ही इजीली इसके जो छिलके हैं ना निकल आते हैं। अगर आपके पास टाइम हो तो इस तरह से हाथों से भी आप मैश करके फटाफट इसके छिलके निकाल सकते हो। इस तरह से मैंने कुछ मिनटों के अंदर में ही सारे छिलके को जो है रिमूव कर दिया है और साफ़ सुथरा हमारे यहाँ पे मूंगफली रेडी हो चुका है। अब ये रेसिपी बनने के लिए बिल्कुल तैयार है। और यहाँ पे आ, जो मूंगफली का मेज़र मैंने आपको 200 ग्राम बताया और यहाँ पे आ, मखाने भी हमारे रेडी है। ये भी काफ़ी आसानी से मैश हो रहा है और इसको भी हाथों से ही क्रश करते हुए मैश करेंगे। इसे बहुत ज़्यादा बारीक पाउडर नहीं बनाना है। इस तरह से हल्का हल्का इसको दरदरा सा फॉर्म में लाते हुए इसे क्रश करेंगे हाथों से। ये इजीली ये क्रश हो जाता है इस तरह से। अब बारी आई अभी रेसिपी तैयार करने की, तो पेन को बैठा देंगे, वही पेन को हमें लेना है और यहाँ पे हम गुड़ जो है सारे मिला देंगे पेन के अंदर में। और वैसे तो बहुत लोग बिना पानी के ही गुड़ को मेल्ट कर लेते हैं, अगर पानी से अगर गुड़ को मेल्ट करोगे ना तो काफ़ी बेटर होगा, क्योंकि गुड़ हमारे जलेंगे नहीं और ये ज़्यादा जलेंगी नहीं, इसलिए थोड़ा सा इसमें पानी मिलाते हुए ना गुड़ को थोड़ा देर इसे मेल्ट होने देंगे। जब तक ये मेल्ट ना हो तब तक गैस का फ्लेम को हम लो टू मीडियम रख देंगे और इस तरह से चलाते हुए इसे थोड़ा देर कुक करेंगे। इस तरह से चलाते रहे जब तक इसके बबल्स बाहर ना निकले तब तक हमें इसे चलाते रहना है और गैस का फ्लेम को मीडियम टू लो में ही इसे हमें कुक करना है, यानी कि इसका जो चाशनी है तैयार करना है, नहीं तो नीचे से लग सकता है या जल सकता है। गुड़ जब जलती है ना तो इसका जो फ्लेवर है रेसिपी का एकदम बेकार सा हो जाएगा, इसीलिए गुड़ को बिल्कुल भी ना जलने दे। इस तरह से कंटिन्यू चलाते हुए, चलाने का जो प्रोसेस है ना ये बिल्कुल रोकना नहीं है। रेसिपी को अगर अच्छा बनाना है तो कंटिन्यू इसे चलाते रहे। इसका एयर बबल बाहर से निकल रहा है।
मतलब ये धीरे धीरे अभी गाढ़ा फॉर्म में कन्वर्ट हो रहा है। ये गाढ़ा जब तक होगा नहीं चाशनी, तब तक हमें इसे चलाते रहने का है। इसे कैसे चेक करना है ये भी मैं आगे आपको बताऊंगा। हमारा जो चाशनी कैसे तैयार हुआ है इसे हम आगे बताएंगे आपको। कंटिन्यू इस तरह से हमारा जो बबल, एयर बबल है, ख़त्म हो चुका है। फाइनली हमारा चाशनी तैयार होने को है। इस तरह से एक बूंद पानी में मिलाए और यहाँ पे हाथ से निकाल के मैश करके देखिए, अगर ये पत्थर का जैसा टाइट होगा ना तो ये फाइनली आपका चाशनी जो है तैयार हो चुका है। तो हम गैस का फ्लेम को अब ऑफ़ कर देंगे। अगर ज़्यादा अभी बनाएंगे तो हमारा जो चाशनी है डो फॉर्म में आ जाएगा, लिक्विड फॉर्म से। तो फटाफट इसे अब गैस को हम बंद करके अब लास्ट में ये गरम-गरम चाशनी के अंदर में जो हमने क्रश करके रखा मखाना था ना, इसको भी इसी टाइम पे मिला देना है। इस तरह से जब हम मखाने चाशनी के अंदर मिला देंगे ना तो इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है, रेसिपी में बहुत ही अच्छा लगता है। मखाने हेल्थ के लिए कितनी अच्छी होती है आपको तो पता ही है। तो इस तरह से हमने मखाने को तो चाशनी के अंदर मिला दिया है। फटाफट से एक प्लेट लेंगे और इसके ऊपर में जो है ना मूंगफली जो हमने छिलका उतार के रखा था उसको भी इस तरह से फैला देंगे और जो सफ़ेद तिल लिया था उसको भी फैला देंगे। और कितनी मोटी गाढ़ी चाहिए आपको ये मूंगफली का लेयर, उतनी ही ज़्यादा आपको बिछाना है। अगर मूंगफली का फ्लेवर ज़्यादा पसंद है तो आपको मूंगफली ज़्यादा लेना है। और जो गरम-गरम बैटर जो हमारे गुड़ की चाशनी बनी हुई है, इसको भी इस तरह से फैलाते हुए जितनी हो सके उतनी पतली लेयर में हमें फैला देना है। अगर आपके पास दो तीन प्लेट है तो उससे भी ज़्यादा प्लेट में आप फैला सकते हो। तो हमारे यहाँ पे गुड़ की चाशनी की क्वांटिटी कम थी तो हमने एक ही प्लेट लिया तो बड़ा सा, तो इसी में एक ही में हम रेसिपी बना के तैयार करेंगे। सारा गुड़ को जो है हमने गुड़ की चाशनी को जो है सॉरी फैला दिया है। इस तरह से फटाफट काम करें, नहीं तो ये चाशनी हमारी जल्दी से गाढ़ी हो जाती है। फटाफट यहाँ पे हमें काम करना है और इसकी ऊपर से भी दूसरी लेयर बनाएंगे मूंगफली और तिल की। इस तरह से सारे मूंगफली और तिल को जो है फाइनली नीचे से ऊपर से हमने डबल लेयर में कर दिया है। और लो हमारी रेडी हो चुकी है आज की रेसिपी tilkut recipe, जो makarsakrantispecial ज़्यादातर लोग तिलकुट खाना पसंद करते हैं, अपने अपने हिसाब से तैयार करते हैं। मैंने अपना हिसाब से तैयार किया है, तिलकुट बनके बिल्कुल तैयार है। और हमारा हसबैंड का जो है, मेरा हसबैंड का बहुत ही ज़्यादा पसंदीदा तिलकुट, यहाँ पे मैंने मूंगफली, मखाने और तिल से मिला के tilkut recipe इस तरह से तैयार कर लिया है। ये एक घंटा हमने रेस्ट में छोड़ दिया था, ये बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसके अंदर में हमने कोई ऑयल ग्रीस नहीं किया, ये फिर भी इजीली निकल आई है।
और इसको पीस पीस करके आप स्टोर करके कोई एयर कंटेनर में रख सकते हो, स्टोर कर सकते हो। जब भी आपको मीठा खाने का मन करे आप इस तरह से निकाल के खा सकते हो या इंजॉय कर सकते हो। और आप लोग सभी को wish you happy Maghe Sankranti in advance. और ये recipe आप भी ज़रूर इसे ट्राई करें, ये बहुत ही अच्छा लगता है। होप कि आपने इस recipe को एंजॉय किया हो। अगर आपने थोड़ी सी भी एंजॉय किया हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, दोस्तों में शेयर करें। और पहले बार चैनल पे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसे ही अच्छे अच्छे नई नई recipe का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए आल में जाके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और बिल्कुल भी ना भूलें। आप लोगों को मैं इसका साउंडिंग सुना रही हूँ, ये इतनी कुरकुरी बनी थी ना, आपको मैं क्या ही बताऊँ, आप ट्राई करोगे तभी तो पता चलेगा। Thanks for watching, bye bye.